नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। ये आज की आखिरी वीडियो है और मैं आप सभी के साथ आखिरी वीडियो में जो चीज़ें कवर करता हूं वही कवर करने वाला हूं। कल के बाजार की प्रेडिक्शन, ग्लोबल मार्केट्स कैसा कर रहे हैं, और इससे पहले वाली वीडियो जो आती है मेरी उसमें मैं स्टॉक्स की अपडेट देता हूं, वो आज हम एक कैंसिल कर रहे हैं, तो स्टॉक की अपडेट मैं आपको इसी वीडियो में देने वाला हूं। तो शुरू करता हूं, टॉपिक्स बता देता हूं आपको क्या क्या है इस वीडियो में। अशोक लेलैंड की तरफ से एक बड़ी अनाउंसमेंट आई है जो मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा। टीसीआईएल और टाटा स्टील, आपको पता है अमलगमेशन यानी कि मर्जर समझ लीजिए, अमलगमेशन नहीं आती समझ में। मेरे पास एक मैसेज भी आया था इसका मतलब क्या है, तो मैंने कह दिया था इग्नोर कर दीजिए। मर्जर हो चुका है टाटा स्टील का बाकी की सात मेटल कंपनी जो टाटा ग्रुप के उनके साथ, तो इसकी अपडेट मैं दे दूंगा अभी। ज्योति सीएनसी का आईपीओ कल ओपन होने वाला है, इसकी भी थोड़ी सी बात करेंगे। Dow Jones यानी कि अमेरिका का बाजार कैसा दिख रहा है या फिर दुनिया भर के बाजार, आप जो मर्जी समझ लीजिए। FII-DII का डेटा क्या कह रहा है आज, और Nifty prediction यानी कि कल निफ्टी के लिए कैसी रह सकती है चाल, इसके बारे में समझेंगे। एंड लास्टली बजाज ऑटो के लिए मैंने पूरी एक पर्टिकुलर वीडियो भी बनाई है, कंपनी ने बड़ा बढ़िया बड़ा बढ़िया बायबैक अनाउंस करा है जिसको शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। तो एक एक करके सारी चीजें समझा देता हूं, ज्यादा समय नहीं लूंगा। Ashok Leyland company to invest 1200 crore in three to five year, तीन से पांच सालों में 1200 करोड़ रुपए का निवेश करने वाली है। Signs MOU with Tamil Nadu government. अभी तीन दिन पहले आपने देखा कि गुजरात सरकार के साथ सारी कंपनियों ने एमओयू साइन करें और अभी फाइनली आज तमिलनाडु गवर्नमेंट के साथ करें बहुत सारी कंपनियों ने, जिनमें से एक आपका अशोक लेलैंड भी है और मैंने आपके साथ डिटेल्स भी शेयर करी। बाकी Ambuja cement, Sanghi industries open offer open offer दोबारा ओपन होने वाला है, तो इसकी भी डिटेल्स आते हुए दिख रही हैं, ये स्टॉक भी एक्शन में रह सकते हैं, बट अभी मैं यहाँ बात नहीं कर रहा हूँ। अब आता हूँ TCIL and Tata steel यानी कि tin plate company and Tata steel. देखिए जितनी भी टाटा ग्रुप की मेटल्स में लिस्टेड कंपनियां हैं उनका मर्जर हो गया है टाटा स्टील के साथ। मर्जर क्या होता है, एक कंपनी होती है, बाकी की कंपनियां उसी के अंदर आ जाएंगी। अब मेटल्स में ही काम कर रही है तो सबसे बड़ी दिग्गज, और मेटल्स में ना ऑलमोस्ट 90% का जो रेवेन्यू है, जो प्रॉफिट है, वो टाटा स्टील जनरेट कर रहा है। बाकी सारी कंपनियां इतना छोटा छोटा कर रही हैं बट लिस्टेड अलग है। तो सबको मर्ज कर दिया था टाटा ग्रुप ने last year, I think announcement आई थी, मैंने डिस्कस भी किया था, जिनमें से एक टाटा स्टील के साथ टिन प्लेट का नाम भी था। तो रेशो भी मैं अभी पढ़ के ही आया हूं, वैसे मैं भूल चुका था। रेशो जो है टिन प्लेट का वो आपका 33 शेयर्स मिलेंगे जिसके पास भी एक टिन प्लेट का शेयर है। सिंपल टिन प्लेट का शेयर इतना महंगा है क्या? मैं एक बार चेक करना चाहूंगा, मैं रेशो आपको सही बता रहा हूं कि गलत बता रहा हूं, क्योंकि टिन प्लेट का शेयर तो चार सौ रुपये का है, तो फिर कैसे मिल सकते हैं? तो मैं रेशो को I think आपके साथ डिस्कस जो कर रहा हूं वो गलत है।
तो और रेशो यहाँ पे लिखा भी नहीं है, आई थिंक वो 33 फेस वैल्यू पे चेक कर लेते हैं एक बार हम, क्योंकि टिन प्लेट के इतना है, अगर आपके पास टिन प्लेट का शेयर है तो आपकी पोर्टफोलियो से टिन प्लेट गायब हो जाएगा और टाटा स्टील के शेयर्स आ जाएँगे, ये याद रखिएगा। रेशो मैं यहाँ पे एक बार दोबारा चेक कर लेता हूँ क्या लिखा हुआ है। The board has approved Friday January nineteenth, ये डेट रखी गई है as the record date for the purpose of determining the share holders of TCIL who shall be entitled to receive fully paid up ordinary share. लिखा हुआ है यहाँ पे this allocation will be in the proportion of 33 fully paid up equity shares with a face value of 1 rupee each for every 10 fully paid up shares with a face value of 10। तो ये अपडेट कंपनी की तरफ से आपके लिए आती हुई दिख रही है, जहां पे 33 fully paid up equity share of Tata Steel of face value 1 for every 10 fully paid up. अच्छा, 10 शेयर के सामने, ठीक है जी, ऑल राइट। अगर आपके पास 10 शेयर्स हैं टिन प्लेट के तो आपको 33 शेयर्स टाटा स्टील के मिलेंगे। अब कोई कहे भाई मेरे पास तो 15 है, तो उसको डिवाइड कर दो, तोड़ दो हिस्सों में, उतने शेयर मिलेंगे, और जो पॉइंट में शेयर रह गया वो प्राइस आपकी बैंक में डायरेक्टली डीमेट हो जाएगा। एक एग्जांपल भी दे देता हूं, मान के चलो मेरे पास 15 ही शेयर है टिन प्लेट के, तो क्या रेशियो बैठेगा, 33 शेयर्स तो डायरेक्ट 10 पे मिल गए, और 10 का हाफ होता है 5, और 33 का हाफ करूंगा तो 16 दुन्नी 32 हो रहा है, तो 16.5 तो मिलेगा नहीं, तो 16 शेयर्स और मिल जाएंगे मेरे को टाटा स्टील के। टोटल मेरे पास टाटा स्टील के जो शेयर्स हो जाएंगे 39 प्लस 16 यानी कि 49 शेयर्स मेरे पास टाटा स्टील के आ जाएंगे, और जो वो बचा एक शेयर है एक सौ तैंतीस रुपए का टाटा स्टील का जो बन रहा है, उसके आधे रुपए मेरी बैंक में डायरेक्ट डीमेट, क्रेडिट हो जाएंगे, जो भी लिंक होगी मेरे Demate Account से। आगे बात करूं ज्योति सीएनसी का कल आईपीओ ओपन होने वाला है, तो आईपीओ कल ओपन होगा, कल ही इस पे पूरी डिटेल वीडियो मैं बना दूंगा अगर आप लोगों का इंटरेस्ट होगा तो। बाकी बाजार में इस समय थोड़ी शांति है तो मुझे नहीं लगता आईपीओ को कुछ ज्यादा खास रिस्पॉन्स मिल सकता है। आईपीओ कंपनी तो बढ़िया लग रही है, और मैक पावर सीएनसी ऑलरेडी एक लिस्टेड है, उसी स्पेस की कंपनी, आई थिंक मैंने अभी इसको पढ़ा नहीं है तो वो मैं आपके साथ कल ही शेयर करूंगा। अमेरिका के FII-DII के डेटा अभी थोड़ी देर में। बजाज ऑटो की बात करते हैं पहले। बजाज ऑटो की बात की जाए तो 4000 करोड़ का बायबैक अनाउंस किया है और दस हजार रुपए का भाव तय करा है, जो कि 43% प्रीमियम पे होता है। बट बायबैक के लिए कोई भी मत लेना, वो मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि 4000 करोड़ का बायबैक है जो कि केवल 2% इक्विटी का होता है। अब आ जाते हैं FII-DII के डेटा पे, तो बहुत ही कमाल का नंबर आया है आज, इतना उठापटक हो गई बाजार में, इनफैक्ट गिराई है, उठापटक भी नहीं है, लेकिन डेटा निकल रहा है कि FII केवल 16 करोड़ की बाइंग करके गए हैं और DII 155 करोड़ की बाइंग करके गए हैं। दोनों ने खरीदा है, फिर बेचा किसने है? रिटेलर्स ने, हमने, आपने। ये इंटरेस्टिंग है। चलिए छोड़ते हैं इसे भी, आगे बढ़ते हैं, ग्लोबल मार्केट्स देखते हैं और फिर आते हैं अपने भारतीय बाजार पे।
ग्लोबल मार्केट्स में बोइंग का शेयर ऑलमोस्ट क्रैश होता हुआ दिख रहा है, जिसकी वजह से पूरा अमेरिका परेशान है। बोइंग के स्टॉक की बात करूं मैं तो ये सुबह से ही चिंता का विषय बना हुआ था, जैसा कि आप सभी को पता है। लगभग सात आठ परसेंट टूट गया है, नौ परसेंट तक मॉर्निंग में टूट गया था। तो ये स्टॉक की वजह से अमेरिका के बाजार में थोड़ी सी प्रॉब्लम आते हुए दिख रही है। केवल अमेरिका की बात करें तो Dow Jones अभी रिकवर हो गया, 111 पॉइंट ही नीचे है। नैस्डैक इंडेक्स में बड़ी तगड़ी तेजी है, तो IT Stocks कल अच्छा करनी चाहिए, 167 पॉइंट्स की तेजी है। एस एम पी 500 आधे परसेंट ऊपर है, रसल 2000 में भी एक परसेंट के करीब की तेजी है। ग्लोबल मार्केट्स अच्छी दिख रही हैं और एशिया पैसिफिक भी ठीक ठाक दिख रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। निफ्टी की बात करें तो इसका जो टेक्निकल चार्ट पैटर्न है वो काफ़ी बेकार हो गया है आज। आज म्यूचुअल फंड का डेटा भी आया, बहुत स्ट्रांग आया है, तो उसके ऊपर कल वीडियो बनाऊंगा मैं। अच्छा, यहाँ पे बात करूं अगर निफ्टी की तो इक्कीस पाँच सौ तेरह पे आ गई है। हमारी पुट ऑप्शन की बाइंग भी थी इसमें आज, तो हम ठीक बैठे हैं। इस मार्केट में अभी देखा जाए तो इक्कीस पाँच सौ पहला सपोर्ट है, ये ब्रेक होता है तो मेरे को लगता है चार सौ, चार सौ पचास तो इजीली आना चाहिए, नहीं होता यहीं से घूम जाता है ग्लोबल संकेत को देखते हुए, तो भी ज़्यादा मैं इसमें अभी बुलिश नहीं हूँ। इक्कीस आठ सौ पच्चीस के ऊपर जब तक बाजार बंद नहीं होगा तब तक मैं थोड़ा सा नेगेटिव ही हूँ। सात सौ तक की कोई भी उछाल आता है वो बेचना ही चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। तो ये मेरी तरफ से एक डिटेल वीडियो थी, होप आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.